अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों को सिखाऊंगी कि cutwork के साथ आपने अगर कोई चीज़ ऐड करनी है, कोई एक्सेसरी या कोई भी चीज़, जैसे ट्रायंगल्स हो गए या स्क्वेयर्स हो गए, लूप्स हो गए, वट कोई भी चीज़ आपने ऐड करनी है तो आप कैसे ऐड करेंगे। मैंने ये एक lace सेलेक्ट की है, इसमें ये जो पत्तियाँ बनी हुई हैं, ये जो ट्रायंगल की तरह दिख रही हैं, इन पत्तियों को मैं सेपरेट कर लूँगी और सेपरेट करके इनको मैं cutwork के ऊपर जो है वो सेट करूँगी और ड्रेस के साथ अटैच कैसे होंगे ये भी बताऊँगी। पीसीस हमने कर लिए हैं, पत्तियाँ सेपरेट हो गई हैं। मैं आपको करीब से दिखाती हूँ इनका डिज़ाइन। ये देखें, ये इनका डिज़ाइन है। अच्छा, अब हमने सबसे पहले जो है cutwork की हमने पट्टी तैयार करनी है। जो cutwork आपने कैसे तैयार करनी है इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा कि organza के cutwork जो हैं वो कैसे तैयार होंगे, ठीक है। उसके बाद cutwork की पट्टी की चौड़ाई आपने अपने हिसाब से रखनी है, कितनी चौड़ी पट्टी आप लगाना चाह रही हैं या जो आपकी पेटल्स हैं या जो आपकी जो भी एसेसरी साथ ऐड करी हैं वो कितनी चौड़ी है, ठीक है। अच्छा, हमने जो पट्टी तैयार की है ये तकरीबन पौने दो इंच की है और हम डेढ़ इंच के ऊपर जो है वो एक निशान ड्रॉ कर रहे हैं ताकि जो हम वो लगाएंगे पत्तियाँ वो उस निशान के ऊपर आएँ बिल्कुल, और वो मतलब टेढ़ी ना हो, ये ना हो कि कोई पत्ती आगे जा रही है कोई पीछे जा रही है। तो उसके लिए बेहतर ये होता है कि पहले आप एक निशान ड्रॉ कर लें जिस निशान के ऊपर आपने उन पत्तियों को लगाना है। निशान हमने ड्रॉ कर लिया है। अब जहाँ हमने निशान ड्रॉ किए हैं उसी जगह पर हमने इन पत्तियों को सेट करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है, ठीक है। जो प्रोफेशनल्स हैं वो तो बग़ैर निशान के भी लगा सकते हैं, मतलब वो चेक करके कि cutwork का सेंटर है तो वहाँ पे पत्ती को लगाते जाएं। लेकिन जो बेगिनर्स हैं उनको चाहिए कि वो पहले निशान ड्रॉ करें, then उसके बाद जो है वो पत्तियाँ या लूप्स या जो भी चीज़ वो ऐड करें फिर उसको ऐड करें। उससे ये होगा कि वो नीटनेस आएगी, क्योंकि स्टिचिंग में सबसे जो अहम चीज़ होती है टेलरिंग में वो नीटनेस होती है। organza की पट्टी जो है वो ट्रायंगल्स के साथ ऑलमोस्ट तैयार हो गई है, जो हमने पत्तियाँ लगाई हैं उनके साथ। अब इसको फिक्स कैसे करना है ये मैं आपको बताऊँगी। पट्टी को पहले मेजर कर लेंगे। वो जो आपने पट्टी तैयार की है, आपकी जो shirt या स्लीव्स जिस चीज़ चीज़ पे आप ऐड करी हैं वो उसके बराबर है। अगर वो बराबर है तो आप उसको इस तरह से सेट कर लें कि जहाँ से आप पत्ती स्टार्ट करी हैं वहाँ एक पिन लगा लें shirt को और साथ में जो organza की पट्टी है उसको इस तरह से, ठीक है। उसके बाद जो फैशन पट्टी आपने यूज़ करनी है उस फैशन पट्टी को आप कटिंग कर लें और इस तरह से ऊपर पेस्ट कर दें। और जो बेगिनर्स हैं वो पहले organza की पट्टी को shirt के साथ एक सिलाई के साथ अटैच कर लें, then उसके बाद फैशन पट्टी लगाएं। लेकिन जो प्रोफेशनल्स हैं वो इस तरह से भी लगा सकते हैं कि पट्टी और फैशन पट्टी एक साथ लगाएं, ठीक है। इस तरह से हम फैशन पट्टी लगाते जाएंगे, ये देखें इस तरह से, ठीक है। organza की जो पट्टी है उसको आपने shirt की सीधी साइड की तरफ रखना है, then उसके ऊपर आपने फैशन पट्टी पे सिलाई लगानी है। फैशन पट्टी को ऐसे अंदर की तरफ टर्न करते जाएंगे एक साइड से और ट्रायंगल्स के ऊपर रख के सिलाई लगाते जाएंगे, ठीक है। I hope आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा कि आपने किस तरह से जो है वो इसको करना है। ये देखें, बहुत स्लोली मैं आपको दिखा रही हूँ। आपने organza की पट्टी के साथ ऊपर फैशन पट्टी को रखना है और इस तरह से आपने सिलाई लगानी है। और जब आप इसको अंदर की तरफ टर्न करेंगे तो इस तरह से ट्रायंगल शो होंगे। ये मैं आपको थोड़ा सा दिखाती हूँ, ये देखिए, ठीक है।
अभी ये कंप्लीट तैयार हो जाता है तो फिर मैं आपको then इसको जो है वो टोटल दिखाती हूँ कि शर्ट स्टिच होने के बाद जो है वो इसकी लुक कैसी है। ठीक है जी, आपने बिल्कुल इस तरह से फैशन पट्टी लगानी है। अगेन रिपीट कर रही हूँ, शर्ट की सीधी साइड की तरफ आपने पट्टी को उल्टी तरफ रखना है और ऊपर फैशन पट्टी रखनी है और उसको इस तरह से स्टिच कर लेना है। ठीक है, उसके बाद हम इसको करेंगे आयरन। शॉवर करेंगे पहले सीधी साइड से और इस्त्री के साथ जो organza है उसको भी और वो जो हमने पत्तियाँ लगाई हैं या ट्रायंगल्स लगाई हैं उनको भी आयरन से अच्छी तरह से जो है वो हम प्रेस कर लेंगे। पहले इसको सीधी साइड से प्रेस करेंगे, then fabric को उल्टी तरफ टर्न कर लेंगे और शॉवर करने के बाद जो इसकी सिल्क है, सिल्क की फैशन पट्टी हमने यूज़ की है, ये देखें ये सिल्क की फैशन पट्टी यूज़ की है। इसको पहले शॉवर करेंगे। अगर आयरन है भी तो भी आप उसको शॉवर करके आयरन करें ताकि आपकी जो फैशन पट्टी है उसमें किसी किस्म का कोई बल ना आए और बिल्कुल जो है वो नीट आए। ठीक है जी, ये हमने इसको प्रेस कर लिया है। अब इसको सिलाई लगाएंगे इस तरह से, ये देखें इसको अंदर की तरफ टर्न कर लेंगे आप, ये देखें ऐसे आपने इसको अंदर की तरफ टर्न करना है और इसके ऊपर जो है वो आपने सिलाई लगानी है। जो बेगनर्स हैं वो इसको आयरन से ही अंदर की तरफ टर्न कर लें प्रेस करके और then उसके बाद सिलाई लगाएं। लेकिन जो प्रोफेशनल्स हैं वो इसको इस तरह से सिलाई लगाते जाएं, साथ साथ अंदर टर्न करते जाएं और उसको हाथ से सीधा करते जाएं और साथ ही उसको जो है वो सिलाई लगाते जाएं। अगर आप सिलाई लगाना पसंद करते हैं तो इसको सिलाई लगा लें, अगर आप हेमिंग करवाना पसंद करते हैं तो आप इसको हाथ से हेमिंग कर लें। ठीक हो गया। अब आपको दिखाऊंगी इसकी फ़ाइनल लुक के स्टिच होने के बाद जो है वो ड्रेस की फ़ाइनल लुक क्या है। शर्ट के ऊपर जो है वो organza के cutwork किसी भी एक्सेसरी के साथ कैसे लगते हैं बने हुए, ये देखें जी, ये हमारी सिलाई ख़त्म हो गई है और अब मैं आपको दिखाती हूँ इसकी लुक। ये देखें, ये इस तरह से आ रहा है, ये ऊपर वाली साइड से ऐसे है और नीचे से फैशन पट्टी ऐसे है। और ये हमारी शर्ट स्टिच होने के बाद ड्रेस की ये लुक है। फ्रंट दामन पे हमने organza के cutwork और ट्रायंगल्स लगाए हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन पे क्लिक करिएगा। इसी के साथ दें इजाज़त, दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।